Hey everyone, welcome back to my channel. आज की क्लास में हम पढ़ेंगे बी से स्टार्ट होने वाले हंड्रेड वर्ड्स। तो आज की वीडियो में काफ़ी ज़्यादा नए नए वर्ड्स आप सीखेंगे जिस वर्ड्स का पहला अक्षर बी से स्टार्ट होता है। ओके, अगर आपने पिछली वीडियो नहीं देखी जो ए से स्टार्ट होने वाले वर्ड्स, तो आपको आई बटन पे आप क्लिक करके देख सकते हैं एंड आपको लिंक playlist में मिल जाएगी। सो प्लीज़ वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला शब्द है हमारा मदद करना। मदद करना को हम english में बोलते हैं बिफ्रेंड। बिफ्रेंड यानी कि मदद करना। नेक्स्ट वर्ड हमारा बहुत देर से आना, इसको english में हम बोलते हैं बिलेटेड। बिलेटेड यानी कि बहुत देर से आना। नेक्स्ट वर्ड हमारा पीटना। पीटना को हम english में बीट कहते हैं। बीट। घटित होना। घटित होना जिसके लिए english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे आप बेफॉल का। बेफॉल यानी कि घटित होना। नेक्स्ट वर्ड हमारा देखना। देखना के लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बिहोल्ड। बिहोल्ड यानी कि देखना। निवासी होना, इसके लिए english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बिलोंग। बिलोंग यानी कि निवासी होना। नेक्स्ट वर्ड हमारा मिलाना। मिलाना को हम english में ब्लेंड कहते हैं। क्या कहते हैं? ब्लेंड। रिश्वत लेना। रिश्वत लेने के लिए आप english में इस्तेमाल करेंगे वर्ड्स ब्लैकमेल का। किसका? ब्लैकमेल यानी कि रिश्वत लेना। नेक्स्ट वर्ड हमारा बांधना, जिसके लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बाइंड। बाइंड। जीव विज्ञान, जिसको हम english में बोलते हैं बायोलॉजी। बायोलॉजी यानी कि जीव विज्ञान। ओके, नेक्स्ट वर्ड हमारा चोर बाजार। चोर बाजार को हम english में बोलते हैं ब्लैक मार्केट। क्या बोलते हैं हम english में? Black market. ओके, सो आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट वर्ड देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा दस अरब। दस अरब को हम english में बिलियन कहते हैं। क्या कहते हैं? बिलियन यानी कि दस अरब। नीचे, नीचे के लिए english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे आप ब्लो का। ब्लो यानी कि नीचे। मोड़ना या झुकना, दोनों के लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बेंड का। बेंड यानी कि मोड़ना या झुकना। नेक्स्ट वर्ड हमारा फायदेमंद, इसके लिए english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे आप बेनिफिशियल का। बेनिफिशियल यानी कि फायदेमंद, फायदा, बेनिफिट, बेनिफिट यानी कि फायदा। नेक्स्ट वर्ड हमारा बगल में, जिसके लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बिसाइड। बिसाइड यानी कि बगल में। विनती किया गया, जिसको हम english में बोलते हैं बेसॉल्ट। बेसॉल्ट यानी कि विनती किया गया। ओके, सो नेक्स्ट वर्ड हमारा पेट। पेट के लिए english में आप इस्तेमाल करेंगे बेली का, आप स्टमक भी बोल सकते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा विश्वास, जिसको हम english में बोलते हैं बिलीफ। बिलीफ यानी कि विश्वास।
आज्ञा, आज्ञा के लिए english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बहेस्ट का, बहेस्ट यानी कि आज्ञा। की ओर से, english में हम बोलते हैं बिहाफ, बिहाफ यानी कि की ओर से। बनना या होना, जिसके लिए english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे आप बिकम, बिकम बनना या होना। क्योंकि, जिसको हम english में बोलते हैं बिकॉज, बिकॉज यानी कि क्योंकि। पीछे, पीछे के लिए आप वर्ड इस्तेमाल करेंगे बिहाइंड का, बिहाइंड। सुंदर, जिसको हम english में बोलते हैं ब्यूटीफुल, ब्यूटीफुल यानी कि सुंदर। सागर या तट, इसको हम english में बोलते हैं बीच, बीच यानी कि सागर या तट। नेक्स्ट वर्ड हमारा टोकरी, टोकरी को हम english में बास्केट कहते हैं। क्या बोलते हैं english में? बास्केट यानी कि टोकरी। बुनियादी, बुनियादी को हम english में बेसिक कहते हैं, बेसिक यानी कि बुनियादी। न्यू, न्यू को हम english में बेस कहते हैं, बेस यानी कि न्यू। अदला बदली, अदला बदली के लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बार्टर, बार्टर यानी कि अदला बदली। वकील,
वकील को हम english में बैरिस्टर कहते हैं एंड एडवोकेट का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं एंड लॉयर का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं।
सो नेक्स्ट वर्ड हमारा मोल भाव करना, जिसको english में हम बोलते हैं बार्गेन, बार्गेन यानी कि मोल भाव करना। नाई, नाई को आप सिंपल तरीके से english में बार बार बोलेंगे। क्या बोलेंगे? बार बार। ओके। कुंवारा, कुंवारा को हम english में बैचलर कहते हैं, बैचलर यानी कि कुंवारा। सामान, सामान को हम english में बैगेज कहते हैं, बैगेज भी आप बोल सकते हैं एंड लगेज भी आप बोल सकते हैं, दोनों में से आप कोई सा भी इस्तेमाल कर सकते हो। ओके। कीटाणु, कीटाणु को हम english में बैक्टीरिया कहते हैं, बैक्टीरिया यानी कि कीटाणु। सेकना, सेकना जिसको हम english में बोलते हैं बेक, बेक। जिस बुरा, बुरा को हम english में बैड कहते हैं, बैड मीन्स क्या होता है? बुरा। बरामदा, बरामदा को हम english में बालकनी कहते हैं, बालकनी यानी कि बरामदा। धोखा देना, धोखा देने के लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बिट्रे का, बिट्रे यानी कि धोखा देना। बेहतर, बेहतर के लिए आप english में इस्तेमाल करेंगे वर्ड्स बेटर, बेटर यानी कि बेहतर। बीच में, जिसको english में आप बोलेंगे बिटवीन, बिटवीन यानी कि बीच में। सावधान होना,
सावधान होना के लिए हम english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बीवेयर, बीवेयर यानी कि सावधान होना।
ओके। सो नेक्स्ट वर्ड हमारा याद आना या याद करना, इसके लिए english में आप वर्ड इस्तेमाल करेंगे बिथिंग, बिथिंग यानी कि याद करना या याद करना, ठीक है। तो नेक्स्ट वर्ड हमारा अंधा, अंधा को english में हम ब्लाइंड कहते हैं, ब्लाइंड यानी कि अंधा। शर्त लगाना, शर्त लगाना को हम english में बेट कहते हैं, बेट। लाना, जिसके लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे ब्रिंग, ब्रिंग। युद्ध, युद्ध के लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बैटल, बैटल। निवेदन करना, जिसको हम english में बोलते हैं बेग, बेग। और भी वर्ड्स होते हैं english में, लेकिन आप एडवांस english बोलना तो आप बेग का इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। सो नेक्स्ट वर्ड हमारा व्यवहार करना। व्यवहार करना के लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बिहेव, बिहेव यानी कि व्यवहार करना। जलाना, जिसको english में हम बोलते हैं बर्न, बर्न यानी कि जलाना। उबालना, उबालना के लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बॉयल, बॉयल यानी कि उबालना। उधार लेना, उधार लेना के लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बोरो, बोरो यानी कि उधार लेना। आशीर्वाद देना, ब्लेस, ब्लेस। दोनों, बोथ, बोथ। परेशानी, जिसके लिए आप english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बोदर, बोदर यानी कि परेशानी। सो नेक्स्ट वर्ड हमारा व्यस्त, व्यस्त बिजी, बिजी यानी कि व्यस्त। खरीदना, खरीदना के लिए english में आप वर्ड इस्तेमाल करेंगे बाय, बाय मीन्स क्या होता है खरीदना। दिमाग, दिमाग को english में बोलते हैं ब्रेन, ब्रेन। निडर, निडर को हम english में बोलते हैं बोल्ड, बिंदास, जैसे Hindi में आप बोल सकते हैं बोल्ड। किताब, किताब को हम english में बोलते हैं बुक, बुक यानी कि किताब। मालिक, मालिक को हम english में बॉस कहते हैं, बॉस यानी कि मालिक। सांस, सांस को english में आप क्या बोलेंगे ब्रेथ, ब्रेथ यानी कि सांस। पीछे, पीछे के लिए english में वर्ड इस्तेमाल करेंगे बैक, बैक। बुरी तरह, बैडली, बैडली। सहना, सहना को हम english में बियर कहते हैं, बियर यानी कि सहना। सुंदरता, जिसको हम english में बोलते हैं ब्यूटी, ब्यूटी यानी कि सुंदरता। पट्टी, पट्टी को हम english में बैंडेज कहते हैं, बैंडेज यानी कि पट्टी। सो नेक्स्ट वर्ड हमारा गेंद, गेंद को हम क्या बोलते हैं बॉल। एज अ सिंपल काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर वर्ड था बॉल english का। पीछे की ओर, जिसको हम english में बोलते हैं बैकवर्ड्स, बैकवर्ड्स यानी कि पीछे की ओर। हड्डी, हड्डी को हम english में बोन कहते हैं, बोन यानी कि हड्डी। शाखा, शाखा को हम english में ब्रांच कहते हैं, ब्रांच यानी कि शाखा। टूटा हुआ, जिसको हम english में बोलते हैं ब्रोकन, ब्रोकन यानी कि टूटा हुआ। मजबूर करना, उसको हम बोलते हैं बाउंड, मजबूर करना बाउंड। फूंक मारना यानी कि बुझाना, english में हम बोलते हैं ब्लो, ब्लो यानी कि फूंक मारना। काटना,
काटना को हम english में बाइट कहते हैं, बाइट। रोटी, रोटी को हम english में क्या बोलते हैं? ब्रेड, ब्रेड। उबा हुआ, जिसको हम english में बोलते हैं बोर्ड, बोलते हैं ना बहुत ज़्यादा बोर हो गए, बोर्ड यानी कि वह बहुत उब गया, ठीक है। ब्रोकली, ब्रोकली को हम english में ब्रोकली ही बोलते हैं। क्या बोलते हैं english में? ब्रोकली। आप यहाँ पे इमेजेस देख सकते हैं ब्रोकली कैसी होती है। आरोप, आरोप को हम english में ब्लेम कहते हैं, ब्लेम यानी कि आरोप। कंबल, कंबल को हम english में ब्लैंकेट कहते हैं, ब्लैंकेट यानी कि कंबल। खाली, खाली को हम बोलते हैं ब्लैंक, ब्लैंक यानी कि खाली। जीवन या चरित्र, इसको हम english में बोलते हैं बायोग्राफी, बायोग्राफी यानी कि जीवन या चरित्र। कड़वा, कड़वा को हम english में बिटर कहते हैं, बिटर यानी कि कड़वा। सो नेक्स्ट वर्ड है हमारा सेम। सेम को हम english में बीन कहते हैं, बीन्स यानी कि सेम। सो नेक्स्ट वर्ड हमारा प्रतिभाशाली। प्रतिभाशाली को हम english में ब्रिलियंट बोलते हैं, ब्रिलियंट यानी कि वह बहुत प्रतिभाशाली है, तो english में क्या बोलेंगे? ब्रिलियंट, वह बहुत ब्रिलियंट है, इसके आप बोल सकते हैं। नुकसान, नुकसान को आप बोलेंगे english में ब्लाइट, ब्लाइट यानी कि नुकसान, ठीक है। ये आप ये न्यू वर्ड्स है जो आप बोल सकते हैं, और भी होते हैं वर्ड्स नुकसान के लिए। जिंदा दिल या हंसमुख, इसके लिए आप english में बोलेंगे ब्लाइथ, ब्लाइथ। ज़बरदस्त, ज़बरदस्त को english में आप बोलेंगे ब्लेटेंट, ब्लेटेंट, ब्लेटेंट यानी कि ज़बरदस्त, ठीक है। और भी आप वर्ड्स english में नॉर्मल वर्ड्स आप बोलते हैं जो बहुत ज़्यादा कॉमन है। वसीयत, वसीयत को आप english में बोलेंगे बकवेस्ट, बकवेस्ट यानी कि वसीयत। दान देने वाला, दान देने वाला को english में बोलेंगे बेनिफैक्टर, बेनिफैक्टर यानी कि दान देने वाला। संक्षिप्तता, इसको english में आप बोलेंगे ब्रेविटी, ब्रेविटी, ब्रेविटी यानी कि संक्षिप्तता। सीख, सीख को हम english में ब्रॉच कहते हैं, ब्रॉच यानी कि सीख। बैगन, बैगन को हम english में ब्रिंजल कहते हैं, ब्रिंजल यानी कि बैगन। क्रूर या निर्दय, इसको हम english में क्या बोलेंगे? ब्रूटल, ब्रूटल। हलचल, हलचल को हम english में बोलते हैं बसेल, बसेल। पुल, पुल को हम english में ब्रिज कहते हैं, ब्रिज यानी कि पुल। बोझ, बोझ को हम english में बर्डन कहते हैं, बर्डन यानी कि बोझ। सो नेक्स्ट वर्ड है हमारा भौंकना। भौंकना को हम english में क्या बोलते हैं? जो कुत्ते भौंकते हैं उसको हम बोलते हैं बार्क, बार्क।